जारकंड लोक सेवा आयोगद्वारा आयोजित छठी संयुक्त सिवल सेवा प्रतियोगिता परिक्षा के रिजल्ट को चुनवाती देने वाले विभिन्रिया चिकाओ पर सुनवाई हो चुकी है जारकंड हाई कोट के जस्तिस संजे कुमार दुवेदी की अदालत ने छटी जेपीएसी की मेरिट लिस्ट रद करते हुए 326 अभियार्थियों की नियुक्ती को वैद करार दिया अदालत ने आठ सब्ता में फ्रेश मेरिट लिस्ट निकालने का आदेश भी दे दिया है इसके साथ ही JPSC के अधिकारियों के जम्मेदारी तै करने का भी निर्देश दिया गया है इस पर नाराजगी दिखाते हुए सफी इमाम ने कहा है कि JPSC की सभी परिक्षाव में गरबड़ी वब्रष्टा चार हुआ है छटी JPSC में भी 2016 से ही विरोध हो रहा है इसमें आरक्षन का पालन नहीं होना विग्यप्ति के अनुसार 15 गुना का पालन नहीं होना है साथ ही उन्होंने कहा कि वो मेरित लिस्ट जब से बनकर रिजल्ट बनकर प्रकाशित हुआ उसके बाद इसके लिए उन्होंने आंदोलन किया धरना अंसन उन्गुलान पद्यात्रा भी किया फिर भी हेमन सरकार के नियुकती दे दिया जो युवाव के साथ विश्वासकात किया है मजबूर होकर अभियर्थी न्यायाले की दर्वाजा खटखटा कर न्याय की गुहार लगाया वहाँ भी न्याय नहीं मिल रहा है सिर्फ संसोधन का निरने लिया गया है तो देखिए इस पर क्या कहा सफी इमाम ने स्टुडेंट को टिक आउट किया हुआ कोशन मिला है इसमें भरस्टाचार की बू आती है ये दो साल पुराना प्रस्णुप पत्र पर ही एक्जाम लिया गया था लगातार आंदोलन के साए पर जोर जबरजस्ति से रगुबर सरकार ने इसको नियुक्ती मेंस पर इच्छा लिया था और नियुक्ती प्रसेस को आगे बढ़ाया था काफी विवाद के साथ हम लोग तभी से काफी लंबे समय से संगस कर रहे हैं लड़ाय कर रहे हैं आंदोलन कर रहे हैं इसके लिए अंसन धरना भूखरताल हम लोगोंने क्या नहीं किया है इसके लिए 550 किलोमेटर से भी ज़्यादा लगवग 600 किलोमेटर तक उली हातू से भूखनाडी तक हम लोग उलगुलान पदयात्रा भी किया चटी जपी एसी की आंदोलन सडक से सदन तक गूजा है और हाई कोट से सुप्रिम कोट तक पहुँचा है हैमंत सरन जब परतिपक्ष में थे तो चिला चिला कर चिक चिक कर कहते थे कि जैसे ही सप्ता में आएंगे छटी जपी एसी रद करेंगे यह कहकर के जारखन के युवाओं के साथ विश्वास खात किया उनका भरोसा लेकर के सप्ता प्राप्त करने के बाद कोरोना काल में आनन फानन में नियुक्ति दे कर उन्होंने बहुत बड़ा पाप किया है इसका उन्हें परिनाम तो भोगना ही पड़ेगा अभी निर्नाइक बारे में हम कह सकते हैं कि सुप्रीम कोट भी जाने का हम लोग मन बना रहे हैं क्योंकि पूरी नियाएं नहीं मिला है चटी जपीएसी ने प्रारमिक अस्तरपर से ही करप्सन हुआ है उसमें पीटी में आर्चन नहीं दिया है मेंस में पंद्रगुना का पालन नहीं हुआ है अब नियूंतम जो अहरता है उसका भी पालन नहीं हुआ था इंगलिस हिंदी विशाई को जोड़कर मेरिट बना दिया गया था जिसको जो सुधार करके रिजल्ट निकालने के लिए अभी नियाले ने यी दिया है निरने दिया है तो इस पूरी तरह से हम लोग संतुष्ट नहीं है लेकिन अभी यही का सकते हैं कि यह यह एक जलक है अभी इसके लिए लंबी संगर्श करना होगा जरूरत पड़े तो सुप्रीम कोट भी जाना होगा और सड़क से सदम तक एक नया उल्गुलान फिर से करना होगा जार्खन के तमाम युवा बुद्धिस युवर्ग और समाजिक संगठन कायर करता हूँ और छोटे छोटे राजनितिक दलों से भी हम लोग अनुरोद करते हैं कि सब एक हो करके जार्खन को स्वच्छ बनाने के लिए जैपी एसी को करप्स्तन मुक्त बनाने के लिए हमारे इस लड़ाई में संगर्श में हमारे उल्गुलान में साब दे जोहार भेनवांत इमाम सफी बोकार से